Patna में सातवें चरण की शिक्षक बहाली की मांग कर रहे CTET और STET अभ्यर्थियों पर Patna police ने भयंकर lathi charge कर दिया है। 21 अगस्त को बिहार के शिक्षा मंत्री ने शिक्षा विभाग में साढ़े तीन लाख भर्तियों का ऐलान किया। 22 अगस्त को ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करने की मांग को लेकर अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया तो पुलिस ने lathi charge कर दिया। बिहार में लंबे समय से सातवें चरण के शिक्षक बहाली की मांग हो रही है। STET यानी कि state teachers eligibility test pass अभ्यर्थी लगातार इसके लिए धरना प्रदर्शन भी कर रहे हैं। इसी बीच बिहार में सरकार बदली तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 20 लाख भर्तियों का ऐलान कर चुके हैं। एक ऐलान बिहार के शिक्षा मंत्री ने भी किया। उन्होंने कहा कि 20 लाख में से साढ़े तीन लाख भर्तियां शिक्षा विभाग में होंगी, लेकिन मुंहजुबानी ऐलान के बजाय ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करने की मांग को लेकर शिक्षक अभ्यर्थी प्रदर्शन कर रहे थे। प्रदर्शनकारी अभ्यर्थियों का जुलूस डाक बंगला चौराहे पर पहुंचा तो पुलिस ने lathi charge कर दिया। 21 अगस्त को बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने शिक्षा विभाग में साढ़े तीन लाख भर्तियों का ऐलान किया। उन्होंने कहा, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 15 अगस्त को जिन 20 लाख भर्तियों की बात कही है, उसमें से सबसे अधिक साढ़े तीन लाख भर्तियां शिक्षा विभाग से होंगी। बिहार में 20 लाख लोगों को रोजगार दिया जाएगा, इससे 20 भी कम नहीं होंगे। शिक्षा विभाग ही साढ़े तीन लाख नौकरियां देगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो संकल्प लेते हैं उसे पूरा करते हैं। उनके द्वारा 20 लाख लोगों को नौकरी और रोजगार देने की बात जरूर पूरी की जाएगी। शिक्षा मंत्री के ऐलान के बावजूद Patna की सड़कों पर शिक्षक अभ्यर्थियों का प्रदर्शन जारी है। पिछले 22 दिनों से ये अभ्यर्थी Patna के गर्दनीबाग में प्रदर्शन कर रहे हैं। इन अभ्यर्थियों का कहना है कि पिछले तीन साल से सातवें चरण के शिक्षक बहाली की बात कही जा रही है, लेकिन ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं जारी किया जा रहा। इसके अलावा इन अभ्यर्थियों की मांग है कि भर्ती प्रक्रिया ऑनलाइन और सेंट्रलाइज्ड हो। दरअसल प्रदर्शनकारी शिक्षकों का कहना है कि साल 2006 में बिहार में शिक्षा भर्ती आई थी। इस भर्ती को पहले चरण की शिक्षा भर्ती कहा गया। उसके बाद जो भर्तियां आई उन्हें दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें चरण की भर्ती कहा गया। इस क्रम में छठे चरण की भर्ती आखिरी भर्ती थी जो कि साल 2019 में हुई थी। इसके लिए लगभग चौरानवे हजार पदों के लिए शिक्षक भर्ती निकाली गई थी। फरवरी 2022 में इस चरण की भर्ती प्रक्रिया पूरी कर ली गई थी, लेकिन सिर्फ बयालीस हजार पदों पर ही नियुक्ति हो पाई, यानी पचास हजार से ज्यादा पद खाली रह गए थे। दी लल्लनटॉप से बात करते हुए एक अभ्यर्थी गौहर ने बताया, सरकार पिछले तीन साल से ये भर्ती लटका रही है। सातवें चरण की बहाली जुलाई के अंतिम सप्ताह में करने को बोला गया था। अब तो अगस्त का महीना भी बीतने वाला है। सरकार छठे चरण को विशेष चरण बताकर बार-बार उसे जारी रखती है। ऐसे तो सातवें चरण की बहाली कब होगी पता नहीं। छठे चरण के नियुक्ति पत्र फरवरी 2022 में बटे थे। कुल चौरानवे हजार पदों में से करीब बयालीस हजार लोगों को ही नियुक्ति पत्र मिले। यहाँ अभ्यर्थी अलग-अलग नियोजन इकाई जाकर अप्लाई करते हैं। बिहार में 8000 से अधिक पंचायतें हैं। इसके अलावा नगर परिषद, नगर पंचायत, जिला परिषद आदि भी हैं। ये सब मिलकर अलग-अलग नियोजन इकाई बनाते हैं। जिस भी कैंडिडेट को यहाँ अप्लाई करना है वो या तो खुद जाकर अप्लाई करता है या फिर पोस्ट के जरिए अप्लाई करता है। एक अभ्यर्थी कम से कम 100 में से नियोजन इकाइयों में आवेदन करता है, जिससे कि उसकी भर्ती होने के चांसेस ज़्यादा हों। बिहार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थी बहाली प्रक्रिया को ऑनलाइन और सेंट्रलाइज करने की मांग कर रहे हैं। फिलहाल बिहार में शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया ऑफलाइन होती है। अभ्यर्थी हर उस जगह अप्लाई करते हैं जहां उन्हें नौकरी की संभावना दिखती है। उनके मुताबिक ये सारा काम ऑनलाइन किया जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। सभी छात्रों को अलग अलग जिले, प्रखंड और पंचायत में जाकर फॉर्म भरने पड़ते हैं। बहाली ऑनलाइन होने से अभ्यर्थियों को फायदा ये होगा कि वो नियोजन प्रक्रिया के लिए एक फॉर्म भरेंगे और वही पूरे बिहार में काम आएगा। इसे लेकर एक अभ्यर्थी संगीता बताती हैं, ऑफलाइन फॉर्म भरने में बहुत समय लगता है, अभ्यर्थियों को भागदौड़ करनी पड़ती है और खर्च भी बहुत होता है। इतनी लंबी प्रक्रिया होने के बाद भी सीटें खाली रह जाती हैं। ये प्रक्रिया इतने दिन चलती है कि तीन तीन साल का समय भी लग जाता है। इसके बाद भी सरकार विशेष चरण में बहाली करा रही है। अगर यही प्रोसेस ऑनलाइन और सेंट्रलाइज हो जाए तो इस पूरी प्रक्रिया में समय भी कम लगेगा और रिक्रूटमेंट भी जल्दी पूरा हो जाएगा। अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर डिप्टी सीएम Tejaswi यादव से भी मिले। प्रदर्शन कर रहे अभ्यर्थियों का दावा है कि बिहार के प्राथमिक विद्यालयों में करीब डेढ़ लाख शिक्षकों के पद खाली हैं। 2019 के बाद तीन सालों में बहुत से पद खाली हुए हैं। अभ्यर्थियों का दावा है कि साल 2020 के बाद से करीब 5500 स्कूलों को अपग्रेड किया गया है, लेकिन केवल 3000 शिक्षकों की ही बहाली हुई है। प्रदर्शनकारी अभ्यर्थी इन सीटों को जल्द से जल्द भरने की मांग करते हुए नई भर्ती यानी कि सातवें चरण की भर्ती लाने की मांग कर रहे हैं। इन अभ्यर्थियों में शामिल राहुल बताते हैं, बिहार के स्कूलों में टीचर स्टूडेंट रेशो कम हो चुका है। स्टूडेंट्स की तुलना में टीचरों की संख्या बहुत कम है। फिर भी सरकार हम लोगों के प्रति लापरवाह है। हम तीन साल से नोटिफिकेशन का इंतजार कर रहे हैं, सरकार हमारी नहीं सुन रही। थक हार कर हमें प्रदर्शन का रास्ता अपनाना पड़ा है, लेकिन सरकार कुछ भी साफ नहीं बता रही है। हर बार हमें नई तारीख बता दी जाती है और कुछ नहीं होता है। बिहार की राजधानी Patna में चल रहे प्रदर्शन में अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती के खाली पदों को जल्द से जल्द भरने की मांग कर रहे हैं। वो सातवें फेज के नियोजन की डेट जारी करने की मांग कर रहे हैं और उसे जल्द से जल्द पूरा करने की भी मांग कर रहे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि जल्द ही नोटिफिकेशन जारी किया जाए और भर्ती प्रक्रिया को ऑनलाइन और सेंट्रलाइज्ड किया जाए। इस खबर पर आपके लिए रिसर्च की थी साथी प्रशांत ने। मेरा नाम है मानसी और कैमरा पर हैं जतिन। शुक्रिया, देखते रहिए rangroot.